आईसीसी का एक टूर्नामेंट खत्म होता नहीं है कि दूसरे को लेकर सवाल उपजने लगते हैं। वर्ल्ड कप 2023 के बाद भी कहानी ऐसी ही है। इसके खत्म होते ही भारतीय क्रिकेट में एक बड़ा सवाल अगले साल होने वाले T20World Cup को लेकर है। सवाल यह है कि क्या Rohit sharma और virat Kohli को खिलाना सही रहेगा। अब नई जानकारी जो सामने आई है उसके मुताबिक दोनों प्लेयर्स ने जून में होने वाले T20World Cup में खेलने की इच्छा जाहिर की है, जिसके बाद Ajit Agarkar की अगुवाई वाली सिलेक्शन कमेटी की मुश्किलें बढ़ गई हैं। इस बार टीम इंडिया कोशिश करेगी कि यह खिताबी सूखा खत्म कर सके। ये वर्ल्ड कप अमेरिका और वेस्टइंडीज में खेला जाएगा। Ajit Agarkar की अध्यक्षता वाली सीनियर सिलेक्शन कमेटी ने इसके लिए प्लानिंग करनी शुरू कर दी है। सिलेक्शन कमेटी इसके लिए 30 खिलाड़ियों पर नजर बनाए हुए है। न्यूज एजेंसी पीटीआई की रिपोर्ट के मुताबिक रोहित कोहली के इस फैसले से सिलेक्शन कमेटी को टीम सिलेक्शन को लेकर माथापच्ची करनी पड़ सकती है। सिलेक्शन कमेटी आने वाले दिनों में अफगानिस्तान के खिलाफ T20 इंटरनेशनल सीरीज के लिए इंडियन टीम का अनाउंसमेंट करने वाली है। तीन मैचों की ये T20 सीरीज 11 जनवरी से शुरू होगी। सिलेक्शन कमेटी की नजरें इस दौरान इसी साल होने वाले आईपीएल के सीजन पर भी हैं। पीटीआई की रिपोर्ट की माने तो सिलेक्शन कमेटी ने 30 खिलाड़ियों को चुना हुआ है और इन पर आईपीएल के दौरान नजर रखी जाएगी। माना जा रहा है कि इन 30 खिलाड़ियों में से अगले T20World Cup की टीम तैयार होगी। आईपीएल में खिलाड़ियों की फॉर्म उनके फ्यूचर का फैसला भी करेगी। अगर फॉर्म खराब होती है तो खिलाड़ी बाहर भी जा सकता है, वहीं फॉर्म अच्छी होती है तो वो टीम में आने का दावेदार बन जाएगा। आपको बता दें कि सिलेक्शन कमेटी आईपीएल के प्रदर्शन पर पहले भी T20 के लिए टीम का सिलेक्शन करती रही है। साल 2021 में यूएई में जो T20World Cup खेला गया था उसमें कई खिलाड़ी सिर्फ आईपीएल के प्रदर्शन के दम पर टीम में आए थे। इसमें से एक नाम वरुण चक्रवर्ती का था और उनके अलावा लेग स्पिनर राहुल चाहर भी टीम में आए थे, लेकिन इन दोनों ने कोई प्रभाव नहीं छोड़ा था। वरुण अपनी मिस्ट्री स्पिन के लिए जाने जाते हैं, लेकिन वो रन रोकने और विकेट निकालने में कामयाब साबित नहीं हुए थे। अगर भारत के T20 इतिहास को देखें तो इसमें रोहित और विराट की अहम भूमिका रही है। रोहित के कई ऐसे रिकॉर्ड हैं जिन्हें तोड़ना किसी भी बल्लेबाज के लिए आसान नहीं होगा। रोहित भारत के लिए सबसे ज्यादा T20 शतक लगाने वाले बल्लेबाज हैं। रोहित ने टीम इंडिया के लिए सबसे ज्यादा T20 शतक लगाए हैं। वो भारत के लिए सबसे ज्यादा T20 मैच खेलने वाले खिलाड़ी भी हैं। उन्होंने 148 मुकाबलों में 3853 रन बनाए। इस दौरान चार शतक और 29 अर्धशतक भी लगाए। रोहित का सर्वश्रेष्ठ T20 स्कोर 118 रन का है। वो सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाज भी हैं। रोहित ने एक सौ बयासी छक्के लगाए हैं। इस मामले में विराट उनसे काफी दूर हैं। विराट ने एक सौ सतहत्तर छक्के लगाए हैं। आपको बता दें कि रोहित भारत के लिए सबसे तेज T20 शतक लगा चुके हैं। बतौर कप्तान सबसे ज्यादा T20 शतक लगाने वाले खिलाड़ी भी Rohit sharma है। अगर virat Kohli की बात करें तो वो टीम इंडिया के लिए सबसे ज्यादा T20 रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं। कोहली ने 115 मैचों में 4008 रन बनाए। वो इस फॉर्मेट में एक शतक और सैंतीस अर्धशतक भी लगा चुके हैं। कोहली ने टीम इंडिया के लिए सबसे ज्यादा चौके भी लगाए। उन्होंने तीन सौ छप्पन चौके लगाए। अगर रोहित की बात करें तो रोहित चौके लगाने के मामले में virat Kohli से पीछे हैं। उन्होंने तीन चौके लगाए। virat Kohli T20 में भारत की ओर से खेलते हुए विश्व कप में सबसे ज्यादा man of the match award जीत चुके हैं। इसके अलावा विराट का टी में सर्वश्रेष्ठ स्कोर 122 रन नाबाद रहा। इस बार भी अगर सिर्फ आईपीएल के आधार पर प्लेयर्स का चयन किया जाता है तो ये डर रहेगा कि जो गलती साल 2021 में हुई थी वही गलती दोबारा ना रिपीट हो जाए। आपको क्या लगता है? कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर शेयर।